नमस्कार दोस्तों, ट्रिकी गुरु amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएसआई 20 जुलाई 2017 की परीक्षा में पूछे गए जीएस संविधान और मूल विधि के वे सभी प्रश्न जो ऑनलाइन परीक्षा में पूछे जा चुके हैं और इन्हें देखकर आपको अंदाजा लग जाएगा कि आपकी परीक्षा में किस तरीके के प्रश्न पूछे जा सकते हैं और आपको अपनी तैयारी किस दिशा में ले जानी चाहिए। तो देखिए, संविधान का ये पहला प्रश्न इसमें पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों की सूची में शामिल नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है कि मौलिक अधिकार में कौन सा इनमें से सम्मिलित नहीं है। तो शोषण के विरुद्ध अधिकार, समानता का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये सब के सब सम्मिलित हैं, लेकिन संपत्ति का अधिकार अब मूल अधिकार की श्रेणी में नहीं है। पहले ये कभी मूल अधिकार की श्रेणी में हुआ करता था, लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा इसे मूल अधिकारों की श्रेणी से हटा दिया गया। अब ये सामान्य विधि है। अगला प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा अब एक मौलिक अधिकार है? इसमें है पूछा जा रहा है कौन सा मौलिक अधिकार अब सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार है। तो इसमें हमारा आंसर हो जाता है बी, निजता का अनुसार। अनुच्छेद 21 में इसे पढ़ा जा सकता है। निजता का अधिकार अब सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुसार एक मूल अधिकार के रूप में जाना जाएगा। इस प्रकार हमारा आंसर हो जाता है बी। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार बना किस सन में बना? तो हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प ए, 1 अप्रैल 2010 को। अगला प्रश्न है, कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? दिए गए विकल्पों में कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो स्वतंत्रता का अधिकार है ही, शांतिपूर्ण सम्मेलन करने का अधिकार मूल अधिकार है ही, जीवन का अधिकार अनुच्छेद 21 में है ही, मताधिकार का जो अधिकार है वो मूल अधिकार नहीं है। वयस्क मताधिकार को माना गया है लेकिन ये मूल अधिकार की श्रेणी में नहीं आता है। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु मनुष्य द्वारा सबसे पहले उपयोग की गई? जीके का प्रश्न है, मनुष्य द्वारा उपयोग की गई सबसे पहली धातु है तांबा। रटने के लिए आप सोच लीजिएगा तावा, जिस पे हम लोग रोटी बनाते हैं, तो आपको याद आ जाएगा रोटी बनाने के लिए सबसे पहले मनुष्य ने तावे का प्रयोग किया। तो इस प्रकार आपको धातु भी याद आ जाएगा, तावा कोड याद दिला देगा तांबे का। अगला प्रश्न है, कौन सा मौलिक अधिकार चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा समाप्त कर दिया गया? अभी मैंने बताया था कि संपत्ति का अधिकार चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा समाप्त कर दिया गया, अब ये 300 क में है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को किस दिन लागू किया गया? तो याद रखिए, जब लागू शब्द पूछा जाएगा तो हमारा आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1950। अगर पूछा जाएगा पारित कब किया गया तो हमारा आंसर हो जाएगा 26 नवंबर और उन्नीस सौ उनचास। तो अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकार, निजता का अधिकार, पिछले प्रश्न में सम्मिलित था ये, किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो मैंने बताया था निजता का अधिकार जो है वो अनुच्छेद 21 में मिलाकर पढ़ा जाता है, जिसमें कि जीवन जीने की स्वतंत्रता है, जीने का अधिकार है। अगला प्रश्न है, कौन सा एक भारत के संविधान संविधान के अधीन मानवाधिकार है, साथ ही मूल अधिकार भी है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाता है शिक्षा का अधिकार। शिक्षा का अधिकार ऐसा अधिकार है जो कि हमारे मूल कर्तव्य में भी है, मूल अधिकारों में भी है और नीति निदेशक तत्वों में भी है और मानवाधिकारों के अंतर्गत भी आता है। अगला प्रश्न है, भारत की संसद है होता है, यानी भारत की संसद में क्या सम्मिलित है? तो याद रखिएगा, भारत की संसद किसको कहा जाएगा? राष्ट्रपति प्लस लोकसभा और प्लस राज्यसभा, यानी कि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों मिलकर कहलाते हैं संसद। ये तीनों ही संसद के अभिन्न हिस्से हैं। इस प्रकार हमारा आंसर हो जाता है ए, यानी एक, दो और तीन, यानी उपराष्ट्रपति इसमें सम्मिलित नहीं है। कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया से संबंधित है? यानी भारतीय संविधान में संशोधन किस अनुच्छेद में उल्लिखित है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। हमारा आंसर हो जाता है सी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की संघ सूची में कितने विषयों की संख्या है? विषयों की संख्या कितनी है, कितने विषयों को सम्मिलित किया गया है? तो विकल्प के हिसाब से हमारा आंसर हो जाता है सौ। गोलकुंडा का किला, गोलकुंडा किला किस शहर में स्थित है? तो गोलकुंडा किला स्थित है हैदराबाद में। आंसर हो गया डी। अगला प्रश्न है, तेरहवां क्रिकेट विश्व कप का आयोजन करता देश कौन सा होगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा ए, भारत। दुनिया की छत, दुनिया की छत किसको कहा जाता है? तो बहुत पुराना प्रश्न है, दुनिया की छत कहा जाता है पामीर के पठार को, जो कि तिब्बत में स्थित है। हमारा आंसर हो जाता है डी। अगला प्रश्न है, भारत निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति नहीं थे? यानी अब तक वो कभी भी, इसमें से कौन व्यक्ति है जो राष्ट्रपति नहीं रहा है? तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन प्रथम उपराष्ट्रपति थे और बाद में राष्ट्रपति भी बने। ज्ञानी जैल भी राष्ट्रपति बने, फखरुद्दीन अली भी राष्ट्रपति बने, लेकिन बीपी सिंह राष्ट्रपति नहीं बल्कि प्रधानमंत्री ही बने, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है डी। कौन सा केरल का सबसे बड़ा त्यौहार है? तो याद रखिए केरल का त्यौहार कौन सा है? तो ओणम है। ओणम कहाँ का त्यौहार है? तो उल्टा भी याद रखिएगा, केरल का त्यौहार है, क्योंकि उल्टा भी पूछ सकता है। भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा आज तक कितनी बार की गई है? पांच बार, चार बार, एक बार? भगवान करे ये कभी लागू ना हो, आपातकाल की घोषणा कभी ना हो, तो यानी अब तक ये कभी भी लागू नहीं हुई है।
अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? वंदे मातरम यानी कि हमारा राष्ट्रीय गीत है और जनगण मन हमारा राष्ट्रीय राष्ट्रगान है। तो इसे लिखा है बंकिम चंद्र चटर्जी ने। अगर आपको कंफ्यूजन हो जाता है राष्ट्रगान राष्ट्रीय गीत में तो यहाँ से आप ट्रिक बना सकते हैं। वन दे वन, वन मतलब जंगल, वन दे, वन में कौन रहता है? तो बंकी यानी कि मंकी, तो आपको याद आ जाएगा। आंसर हो गया बी। निम्न में से किस पद का उल्लेख भारत के संविधान में नहीं है? भारतीय संविधान में यानी कौन सा पद उल्लिखित नहीं है? तो हमारा आंसर हो जाएगा, हो जाएगा उप प्रधानमंत्री। उप प्रधानमंत्री का कोई भी उल्लेख हमारे संविधान में नहीं है, फिर भी उप प्रधानमंत्री के पद को सृजित किया जाता है और ये मात्र एक राजनीतिक कारणों से किया जाता है। और उप प्रधानमंत्री का उस समय दर्जा एक सिर्फ एक साधारण मंत्री के रूप में ही होता है। अभी तक अंतिम उप प्रधानमंत्री के रूप में देखा जाए तो लाल कृष्ण आडवाणी को बनाया गया था। और पहले उप प्रधानमंत्री की भी बात की जाए तो आप इसे कमेंट में बताइएगा, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था। भारत ने अपना पहला उपग्रह किस नाम से प्रक्षेपित किया है? तो भारत ने अपना पहला उपग्रह आर्यभट्ट के नाम से प्रक्षेपित किया है। हमारा आंसर हो जाता है सी। पियरे कार्डिन का नाम किस क्षेत्र से संबंधित है? तो फैशन डिजाइनिंग से संबंधित है। हमारा आंसर हो गया ये। वह लड़का जो रहता था, एक लड़का किस कहानी का काल्पनिक चित्र है? तो ये हैरी पॉटर है, जिसमें तिलस्म वाली कहानियां दिखाई गई हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया कि राज्य खास देखभाल के साथ समाज के कमजोर वर्गों के शैक्षिक और आर्थिक विकास हितों के लिए को बढ़ावा देगा, विशेष रूप से अनुसूचित जाति अनुसूचित जातियों के सामाजिक और अन्याय के एवं सभी प्रकार के शोषण से उनकी रक्षा करेगा। यानी कि एससी और एसटी की सामाजिक और आर्थिक रूप से रक्षा के लिए कौन सा अनुच्छेद है? तो अनुच्छेद छियालीस। बस आप इतना याद रखिएगा, एससी एसटी के लिए आर्थिक हितों की रक्षा के लिए कौन सा अनुच्छेद है? तो अनुच्छेद छियालीस है। आंसर हो गया सी। भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस संविधान से लिए गए थे? मूलभूत अधिकार का मतलब यानी कि मूल अधिकार कहा जा रहा है, या मूल अधिकार कहिए या मौलिक अधिकार कहिए, चाहे मूलभूत अधिकार कहिए, यानी फंडामेंटल राइट कहाँ से लिया गया है? तो अमेरिकी संविधान से प्रेरित है। हमारा आंसर हो गया ए। अगर मूल कर्तव्य पूछे तो आप रूस को टिक करेंगे, नीति निदेशक तत्व तो पूछे तो आयरलैंड को टिक करेंगे। अगला प्रश्न है, हमारे संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन किस देश की अवधारणा है? तो ये अवधारणा है न्यायिक पुनरावलोकन की यूएसए की, यानी कि अमेरिका से ही लिया गया है।
किस राज्य को दक्षिण भारत का गेटवे कहा जाता है? तो तमिलनाडु को दक्षिण भारत का गेटवे कहा जाता है। भारत का गेटवे ऑफ इंडिया कौन है? तो मुंबई है। गेट ऑफ इंडिया कौन है? तो दिल्ली। भूरे रंग की हवा का कारण होता है, भूरे रंग की हवा का कारण होता है नाइट्रोजन ऑक्साइड। हमारा आंसर हो जाता है ए। तो दोस्तों आज का ये छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।